हेलो एवरीवन, आप लोगों का फिर से स्वागत है। और हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कर रहे थे और इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में लास्ट क्लास तक हम लोगों ने क्या देखा था, इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में हम लोग देख रहे थे, इलेक्ट्रिक फील्ड प्रॉपर्टीज के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे, यानी properties of electric field just हम लोग स्टार्ट किए हुए थे, जिसमें हम लोग पाँच पॉइंट्स डिस्कस कर चुके थे। आज हम लोग छठा पॉइंट से स्टार्ट करेंगे। चलिए देखते हैं छठा पॉइंट क्या है, प्रॉपर्टीज ऑफ फील्ड लाइंस के बारे में। सिक्स पॉइंट क्या था, properties of electric field lines. इसमें सिक्स पॉइंट जो है वो लिख लीजिए। इसमें सिक्स पॉइंट क्या लिखेंगे, two electric field lines never intersect each other, यानी कि इस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस नहीं हो सकती हैं। क्यों भाई, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इंटरसेक्ट क्यों नहीं कर सकती हैं बताओ? इसलिए नहीं कर सकती हैं क्योंकि क्या बताए थे हम, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो रिप्रेजेंट करता है वो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड को रिप्रेजेंट करता है। अगर किसी भी पॉइंट पर नेट फील्ड को कोई एक लाइन रिप्रेजेंट कर रहा है तो अगर उसी पॉइंट पे दो दो डायरेक्शन हो जाए तो क्या पॉसिबल है क्या एक पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड का दो डायरेक्शन कभी पॉसिबल नहीं है। आ रही बात समझ में? इसका मतलब ये हुआ कि electric field lines never intersect each other. फिर से सुन-, समझो, क्योंकि ये थोड़ा सा परेशानी वाला प्रॉपर्टी है, ठीक है ना। इसमें क्या है कि ध्यान से सुनना, electric field lines represent net electric field at that point, यानी कि ये नेट इलेक्ट्रिक फील्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये भी नेट इलेक्ट्रिक फील्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है, और इस जगह पर दो दो नेट एक साथ नहीं हो सकते हैं। यही बात हम बोलना चाह रहे हैं। किसी भी पॉइंट पर दो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन अलग-अलग नहीं हो सकता है। मतलब ये नहीं हो सकता कि नेट का, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन एक ही होगा ना। तो यहाँ पे क्या है, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का, अ, फील्ड का डायरेक्शन दो हो गया ना, ये नहीं हो सकता है। बस ये बातें लिखनी है तुमको। आ रही बात समझ में? तो ये हो गया छठा पॉइंट। क्या हो गया, छठा पॉइंट हो गया। अब देख लेते हैं सातवां पॉइंट। सातवां पॉइंट क्या बोलता है, देखो सातवां पॉइंट ये बोलता है कि मान लो कि कहीं इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ऐसे दिया हुआ है।
ठीक है ना। और एक पॉइंट हम यहाँ पकड़ लेते हैं, इसको बोल देते हैं ए, और एक पॉइंट हम यहाँ पकड़ लेते हैं, इसको बोल देते हैं बी। अब ये बताओ कि डेंसिटी कहाँ का ज़्यादा है, पॉइंट ए पर डेंसिटी ज़्यादा है कि पॉइंट बी पर डेंसिटी ज़्यादा है? तो कोई भी बता सकता है कि सर इस जोन में डेंसिटी ज़्यादा है फील्ड लाइंस की, फील्ड लाइंस की डेंसिटी इस जोन में ज़्यादा है इस जोन से। फील्ड डेंसिटी का मतलब क्या है कि ज-, थोड़े जगह में फील्ड लाइंस बहुत ज़्यादा है, इसका मतलब यही हुआ ना, यानी number of field lines per unit volume ज़्यादा है यहाँ पे। माने थोड़े जगह में क्या है, फील्ड लाइंस बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे क्या है, थोड़े जगह में फील्ड लाइंस कम है, यानी कि फैलावट यहाँ ज़्यादा है, यहाँ फैलावट बहुत कम है। तो क्या हम बोल सकते हैं कि density of field lines is directly proportional to field intensity. Field intensity. इससे क्या बोल सकते हैं बताओ कि कहाँ का फील्ड इंटेंसिटी ज़्यादा होगा? ऑब्वियस है कि electric field intensity at A is greater than electric field intensity at B. लिख लो इस बात को, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जहाँ पे डेंसिटी ज़्यादा होगा फील्ड लाइंस की, वहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी भी ज़्यादा होगा। लिख लो इस बात को। चलो अगला देखते हैं, आठवां नंबर पॉइंट देखते हैं। ये सात हो गया, आठवां नंबर पॉइंट हम लोग देख रहे हैं। आठवां नंबर पॉइंट क्या है कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस क्या है, लिख देते हैं हम, electric field lines never exist in closed loop. Closed loop ऐसा नहीं होगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो है ना वो इस तरीके से क्लोज्ड लूप में एग्जिस्ट करे, इस ये पॉसिबल नहीं है। Electric field lines never exist in closed loop. क्यों भाई, ऐसा क्यों है? तो इसका कारण हम लोग समझते हैं और ध्यान से इस बात को समझने की कोशिश करना। क्या है कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो कंजर्वेटिव नेचर का है, ठीक है सर। इलेक्ट्रिक फील्ड जो है कंजर्वेटिव नेचर का है, तो फोर्स जो लगता है किसी चार्ज को यहाँ पर रख दे और उसको ट्रेवल कराएं तो क्या हो जाएगा, वो भी फोर्स जो होगा यानी कि इलेक्ट्रिक फोर्स, इलेक्ट्रिक फोर्स जो होता है वो कंजर्वेटिव नेचर का होता है।
Electric force conservative nature का होता है। अगर लाइंस क्लोज लूप में एग्जिस्ट करने लगे, ठीक है ना, तो क्लोज लूप में वर्क डन क्या हो जाएगा, कंजर्वेटिव नेचर है तो क्लोज लूप में वर्क डन हमेशा क्या हो जाएगा, वर्क डन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्लोज लूप में वर्क डन हमेशा जीरो हो जाता है। ऐसे लिख देते हैं, work done in close loop बराबर जीरो। अरे बात समझ में, ठीक है सर, वर्क डन जीरो होगा, लेकिन इलेक्ट्रिक फोर्स जो है, इलेक्ट्रिक फोर्स जो है वो एक टेंजेंशियल फोर्स है। क्यों सर, क्या बताए थे, प्रॉपर्टी में ही डिस्कस किए हुए थे हम लोग कि अगर हमको किसी भी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन या फोर्स का डायरेक्शन हमको चाहिए तो हम वहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ करेंगे और टेंजेंट का डायरेक्शन ही हमको इलेक्ट्रिक फील्ड या फोर्स का डायरेक्शन दे रहा होगा। तो हमेशा टेंजेंट के अलोंग ही इलेक्ट्रिक फोर्स लगता है। तो इलेक्ट्रिक फोर्स कैसा फोर्स हुआ, टेंजेंशियल नेचर का फोर्स हुआ, और टेंजेंशियल नेचर के फोर्स के कारण वर्क डन जो क्लोज लूप में आता है वो कितना आ जाता है, वो कितना आता है बताओ, work done in close loop क्या आ जाता है बताओ, फोर्स इनटू डिस्टेंस, ठीक है ना। फोर्स इस पर कितना लग रहा है, मान लेते हैं क्यू ई। अगर कोई चार्ज इस पर रख दिए हैं और वो चार्ज पर फोर्स लग रहा होगा ना, जैसे मान लेते हैं इस तरीके से मान लेते हैं ये क्लोज लूप में एग्जिस्ट कर गया और यहाँ पे एक चार्ज हम रख दिए, एक चार्ज हम रख दिए, इस पे फोर्स लगेगा ना, टेंजेंशियली फोर्स लगेगा, क्या लगेगा, क्यू ई। और वर्क डन बाई लूप, क्योंकि ये टेंजेंशियल नेचर का है तो क्यू ई इंटू और ये आर रेडियस का ये लूप है तो टू पाई आर हो जाएगा ना, टू पाई आर हो जाएगा, ठीक है ना। तो टू पाई आर हो जाएगा तो क्लोज लूप में वर्क डन तो यहाँ पे आ रहा है, कुछ आ रहा है, और यहाँ पे बोला जा रहा है कि कंजर्वेटिव नेचर का है तो वर्क डन क्लोज लूप में जीरो होना चाहिए। तो देखो ये कंट्राडिक्शन हो गया ना, ये चीज़ें कंट्राडिक्शन हो गई, देखो कॉन्ट्राडिक्शन, ये दोनों चीज क्या हो गया, कॉन्ट्राडिक्शन।
कि एक तरफ तो आप बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रिक फोर्स कंजर्वेटिव नेचर का है और इसको सत्य ही रखना है, और एक तरफ बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रिक फोर्स जो है टेंजेंशियल नेचर का है और इसको भी आपको सत्य रखना है। दोनों बात को आपको सत्य रखना है, दोनों फैक्ट को आपको छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, आप सिर्फ यही बोल सकते हैं ना भाई कि एक ऐसा सिचुएशन बैठाया जाए जो दोनों में कॉमन हो। तो दोनों में कॉमन के लिए क्या कर दीजिए कि क्लोज लूप को हटा दीजिए, कि क्लोज लूप में एग्जिस्ट मत कराइए, तो ये भी बात सही अपने जगह पर रह जाएगा और ये भी बात अपने जगह पर सही रह जाएगा और दोनों खुश हो जाएंगे। अरे बात समझ में? इसीलिए क्या बोला जाता है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक इलेक्ट्रिक फील्ड जो है, यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक भी लिख देते हैं, electrostatic electric field lines never exist in close loop. अगर इससे क्या हुआ कि क्लोज लूप में एग्जिस्ट नहीं होने की वजह से ये बात भी अपने जगह पर सही रह गई और ये बात भी अपने जगह पर सही रह गई, यानी दोनों सेटिस्फाई हो गया सिचुएशन, ठीक है ना। सिर्फ इसकी वजह से दोनों में मतभेद हो रहा था, तो किसी एक को सही मानना पड़ता और हम दोनों में कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं, तो सिर्फ एक चीज हटा सकते हैं भाई कि लूप ही हटा दो, तो लूप ही हटा दी। तो इसीलिए electric field lines never exist in closed loop. ज्यादा अच्छा होता है हम ये लिखे electrostatic electric field lines never exist in closed loop, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हम लोग आगे जाके पढ़ेंगे जब मैग्नेटिज्म पढ़ रहे होंगे तो वहां पे नॉन इलेक्ट्रोस्टैटिक भी होता है जहां पे क्लोज लूप में एग्जिस्ट करता है, ठीक है ना। अरे बात समझ में? तो वहां पे हम लोग क्लोज लूप में एग्जिस्ट करा रहे होंगे, वो इलेक्ट्रोस्टैटिक नेचर का नहीं होता है, वो नॉन इलेक्ट्रोस्टैटिक नेचर का होता है, ठीक है ना। वो किस तरीके से जन्म लेता है, तो वो मैग्नेटिक फील्ड में variation, time varying magnetic field के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होता है वहां पे, उसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड आता है वो क्लोज लूप में एग्जिस्ट करता है, तो वो वहां पे हम लोग डिस्कस कर रहे होंगे। और यहाँ पे जो हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़ रहे हैं वो इलेक्ट्रोस्टैटिक नेचर का इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो अच्छा रहेगा हम क्या लिख दें, हम ये लिख दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्या लिख दें, आठवां नंबर था ना, ये लिख देते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक इलेक्ट्रिक फील्ड। अब ये ज़्यादा अच्छा हो गया, electrostatic electric field lines never exist in close loop. लिख लो, अच्छे से लिख लो, और जो भी हम बात बोले हुए ना उसको थ्योरेटिकल फॉर्म में लिख लो, क्योंकि ये बोर्ड में भी पूछा जा सकता है, ट्वेल्थ बोर्ड में भी ये पूछा जा सकता है, तो सारा सिचुएशन तुम लोग लिख पाओ उन चीज़ों को, ठीक है ना। अच्छे से लिख लो एक एक वर्ड को।
चलो अगला देखते हैं हम लोग, आठ नौवा प्रॉपर्टी देखते हैं, नाइन्थ प्रॉपर्टी। नाइन्थ प्रॉपर्टी देखो क्या है। जैसे मान लो कोई चार्ज है, ठीक है ना, हम मान लेते हैं प्लस क्यू चार्ज है, ठीक है सर। इससे अगर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कॉपी में ड्रॉ कर रहा है तो लाखों करोड़ों, तो अगर रियलिस्टिक बात की जाए तो इसमें करोड़ों अरबों इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकल रहे होंगे ना, लेकिन हम लोग कॉपी में तो उतने बना नहीं पाएंगे, तो हम लोग कॉपी में एक कुछ ही इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को ड्रॉ कर रहे होंगे, certain amount of electric field lines जो हम लोग पॉसिबल हो ड्रॉ करना वो हम लोग ड्रॉ कर रहे होंगे। तो हम लोग मान लेते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हम लोग बना दिए, इसमें चार बना दिए, जो कि बाहर की तरफ निकल रहा होगा, सबको पता है कि पॉजिटिव से क्या होता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकल रहे होते हैं। अगर इसके बगल में एक और हम फील्ड लाइन ये कर दें कि <clears throat> plus four Q plus two Q हम बना देते हैं, plus two Q plus two Q plus two Q, ठीक है ना। तो क्या हमको करना पड़ेगा, अगर इससे, अगर इससे चार निकल रहा है तो इससे कितना निकल रहा होगा, ऑब्वियस है कि इससे आठ हमको निकालना पड़ेगा। अरे बस समझ में, इससे हमको आठ निकालना पड़ेगा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन। बस यही बताना था कि कॉपी में उसके अकॉर्डिंग ही, चार्ज के अकॉर्डिंग क्या कर रहे होगे तुम, फील्ड लाइंस को जनरेट कर रहे होगे। Field lines is directly proportional to charge. तुम जिस तरीके का चार्ज लिखे होगे उसी के अकॉर्डिंग, उसी के प्रोपोर्शनल रेशियो में ही तुम फील्ड लाइंस को भी जनरेट कर रहे होगे। ये बातें लिख लो। अब देखो इससे क्या है, एक और चीज देख लेते हैं हम। जैसे मान लो यहाँ पे, यहाँ पे मान लो कि टू कूलम चार्ज रखा हुआ है, आ रही बात समझ में। और यहाँ पे मान लेते हैं कि माइनस क्यू चार्ज रखा हुआ है, माइनस क्यू चार्ज रखा हुआ है, और हम चाहते हैं कि इससे चार इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकाल लें, ठीक है भाई, चार इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हम यहाँ से निकाल दिए।
चार इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ऐसे निकाल दी, ठीक है, सब कुछ सही है। और जब हम इससे दो से चार निकाल रहे हैं, दो से चार निकाल रहे हैं, तो इसमें एक की वजह से कितना हो जाएगा, दो से क्या हुआ, दो से चार, तो एक से कितना हो जाएगा, चार बटे दो, अरे बात समझ में, तो कितना हो जाएगा, दो। हम लोग क्या कर रहे हैं, यूनिटरी मेथड लगा दिए क्योंकि प्रोपोर्शनलिटी हमको लेना है। इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो है वो चार्ज के प्रोपोर्शनल ही हमको लेना है मैथमेटिकली। तो दो से कितने लाइन हम निकाले हुए हैं, चार निकाले हुए हैं, तो एक से कितना हो जाएगा, एक से बताओ कितना होगा, दो हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, ठीक है। और दो इसमें आ रहा होगा, दो क्या हो रहा होगा, आ रहा होगा इसके पास, ठीक है। तो हम फाइनल रिजल्ट कैसे बना रहे होंगे, फाइनल रिजल्ट देखो कैसे बना रहे होंगे कि यहाँ पे प्लस टू क्यू चार्ज है और यहाँ पे माइनस क्यू चार्ज है, ठीक है ना। और इसके पास दो चाहिए और इसे चार निकल रहे हैं, इससे चार निकल रहा है, तो एक ये निकाल दो और दूसरा ऐसे दे दो, ठीक है ना, दो हो गया, ये ऐसे हम लोग बना देंगे। अरे बस समझ में देखो ओवरऑल दोनों को ऐड कर दो, दोनों जैसे मान लो कि इसको दो चाहिए तो दो चाहिए तो कहाँ से मिल जाएगा, इसके बगल में ये है तो ये दो सप्लाई कर सकता है ना, तो हम यहाँ से दो इसके पास ये कर दिए और यहाँ से एक्स्ट्रा दो बच गया जो इन्फिनिटी तक, तक जा रहा है, तो यहाँ से क्या करेंगे, इन्फिनिटी तक ले जाने के लिए दो अलग से बना दिए। यही ओवरऑल बात हमको कहना था। देख लो अगर इसके पास रखा हुआ है तो इस तरीके का अरेंजमेंट हम लोगों को ड्रॉ करना होगा। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं इसी तरीके का, जैसे मान लो एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे मान लो कि यहाँ पे क्यू है, ठीक है, और यहाँ पे माइनस फोर क्यू है, ठीक है बस सर। अगर हम इससे फोर क्यू से चार लाइन निकाल रहे हैं, चार लाइन इसके पास आ रहे हैं, चार लाइन इसके पास आ रहा है, तो क्यू से कितना जा रहा होगा, क्यू से एक ही लाइन जा रहा होगा। चार से चार बना रहे हैं तो क्यू से एक होगा। अब दोनों को मर्ज करके कैसा हमको फिगर नजर आएगा, यहाँ क्यू हो जाएगा, यहाँ प्लस क्यू हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसके पास चार आ रहा है ना, तो चार ऐसे कर दो, और एक कहाँ से जा रहा होगा, एक इसके पास से इसके पास जा रहा होगा। देखो ओवरऑल ऐसा हमको अरेंजमेंट दिख रहा होगा। तो इन्हीं बात को क्या कर लोगे, किस पॉइंट में लिख रहे हैं हम लोग, नाइन्थ नंबर पॉइंट में लिख रहे हैं।
लिख लो इन सबको। यहाँ पे माइनस रहेगा ना, यहाँ पे माइनस कर दो, तो गलती से प्लस लिखा गया है। ये फोर क्यू है ना, यहाँ पे माइनस हो जाएगा, बस ये चीज कर लो। इसको चार की जरूरत है, चार इस पे आ रहे हैं और इससे एक निकल रहा है, तो एक जो निकल रहा है वो इन्फिनिटी तक ना जा करके इसी के पास चला जाएगा बस। चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और अगले टॉपिक पे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक ये रहेगा कि system of particles, charge particle के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड हम लोग किसी भी पॉइंट पर निकाल रहे होंगे, यानी कि system of charge particle electric field, electric field ऐसे लिख देते हैं। इसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड हमको निकालना है, सिस्टम ऑफ चार्ज पार्टिकल के कारण हमको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, ठीक है ना। तो सिस्टम ऑफ चार्ज पार्टिकल दो तरह के हो सकते हैं, एक तो हो सकता है डिस्क्रीट, डिस्क्रीट टाइप का हो सकता है, और एक हो सकता है कंटिन्यूअस। कंटिन्यूअस चार्ज पार्टिकल अगर है, ठीक है ना, उसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना हो, और डिस्क्रीट चार्ज पार्टिकल है उनके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना हो। क्या निकालना हो इनके कारण? इलेक्ट्रिक फील्ड। इलेक्ट्रिक फील्ड किसी भी पॉइंट पर, और यहाँ पे क्या निकालना हो? इलेक्ट्रिक फील्ड।
तो ये हम लोग अगला देख रहे होंगे, ठीक है ना। डिस्क्रीट का मतलब क्या होता है कि पॉइंट चार्ज पार्टिकल अलग-अलग जगह पर रखे हुए हैं, और कंटिन्यूअस का मतलब होता है कि बहुत पास-पास रख करके कोई बॉडी जनरेट कर रहा है, ठीक है ना। जिसमें हम लोग क्या-क्या देख रहे होंगे, ये चार्ज बॉडी का केस हो गया जिसमें हम लोग लेमडा, सिग्मा और रो, ये बेसिकली क्या है, चार्ज डेंसिटी है। लेमडा क्या है, charge per unit length, sigma क्या है, चार्ज पर यूनिट एरिया, और रो क्या है, रो क्या है, ये है चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम, ठीक है ना। तो यहाँ पे बेसिकली चार्ज बॉडी की बात हो रही है, और यहाँ पे क्या बात हो रही है, इस ये किसकी बात हो रही है, चार्ज बॉडी की बात हो रही है, चार्ज बॉडी। और ये क्या है, point charge, different point charge, different point charges की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड, जिनको हम लोग डिस्क्रीट चार्ज पार्टिकल सिस्टम भी बोलते हैं, डिस्क्रीट चार्ज पार्टिकल सिस्टम भी बोलते हैं। और चार्ज बॉडी को क्या बोलते हैं, कंटिन्यूअस चार्ज पार्टिकल सिस्टम भी बोलते हैं। ये बातें लिख लो। तो हम लोग अभी ये वाला पहले देख लेते हैं। इसमें पहला फिगर हम लोग ड्रॉ करते हैं कि मान लो एक ट्रायंगल है, कौन सा ट्रायंगल है भाई, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, जिसका साइड ए है और इसके दो एजेज पर चार्ज रखा हुआ है क्यू और क्यू, ठीक है ना। और यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड हमको जानना है, इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, तो कैसे बताओगे बताओ। तो क्या कर रहे होंगे हम लोग, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड का पहले डायरेक्शन डिसाइड करेंगे। तो इलेक्ट्रिक फील्ड इसकी वजह से, क्यू की वजह से किधर हो जाएगा, इधर के तरफ होगा ना। कितना हो जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड, ये हो जाएगा के क्यू बटे ए स्क्वायर। इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड किधर हो जाएगा, बाहर के तरफ, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है ना। पॉजिटिव चार्ज से इलेक्ट्रिक फील्ड है इधर के तरफ निकलता है, उसके से दूर जाता है, ठीक है ना, उससे क्या होता है, दूर जाता है। तो क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा के क्यू बटे ए स्क्वायर, पॉइंट चार्ज है दोनों। अब यहाँ पे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड चाहिए तो ऑब्वियस है कि ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, ये एंगल हो जाएगा 60 डिग्री। अब ये बताओ कि दो, अब यहाँ पे वेक्टर का कंडीशन लग जाएगा कि दो इक्वल मैग्नीट्यूड वाले तीर हैं, दो इक्वल मैग्नीट्यूड वाले तीर हैं, ठीक है ना, जिसका लेंथ हम ए ए मान लेते हैं, मैग्नीट्यूड ए मान लेते हैं, जो कि 60 डिग्री पर है। तो रिजल्टेंट क्या होता है, बीचों बीच कितना बताए थे, रूट थ्री इंटू ए हो जाता है, ये हो जाता है ना। तो यहाँ पे, यहाँ पे ए क्या है, ए ये लेंथ है, ठीक है ना, इसमें ए जो है ये लेंथ है, इसमें ए जो है मैग्नीट्यूड ऑफ तीर है, यानी कि मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर है, यानी कि तीर की लंबाई यहाँ पे हम माने हुए हैं, ये अलग सिचुएशन है, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बीचों बीच क्या हो जाएगा, रूट थ्री इंटू ई, तो क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, रूट थ्री के क्यू बटे ए स्क्वायर, ये हमारा आंसर हो जाएगा। लिख लो इस, इसको। ये है डिस्क्रीट चार्ज पार्टिकल सिस्टम। अगला हम लोग देखते हैं, अगला मान लो इस तरीके का है, दो इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ठीक है ना, और साइड हम मान लेते हैं सब दोनों का ए ए है, ठीक है, और कहाँ कहाँ हम चार्ज को बैठा दिए हैं वो ध्यान से देखो। यहाँ पे एक चार्ज है क्यू, यहाँ पे एक चार्ज है क्यू, और यहाँ पे एक चार्ज है क्यू। अब ये बताना है तुमको इस पी पॉइंट पे, जो कि इस एज पर एक पॉइंट लिए हुए हैं P, electric field at P, electric field at P कितना हो जाएगा। तो क्या करेंगे, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड किधर जाएगा, इधर के तरफ जाएगा, हम उसको ई मान लेते हैं, क्योंकि ई कितना है, ई है के क्यू बटे ए स्क्वायर, और इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड किधर जाएगा, इधर के तरफ जाएगा, ये भी ई मान लेते हैं। अब ये बताओ कि ये एंगल कितना हो जाएगा, ये एंगल 120 डिग्री है ना, तो दो इक्वल मैग्नीट्यूड के वेक्टर 120 डिग्री के एंगल पर हो तो उनका रिजल्टेंट भी सेम ही ई हो जाता है और बीचों बीच जाता है। सही है सर, ठीक है। अब इसकी वजह से कि-, किधर जाएगा, इसकी वजह से भी तो इधर ही जाएगा ना, इसकी वजह से भी इधर ही जाएगा, 60 के एंगल पे ही जा रहा होगा, यहाँ से 60 बन रहा है और यहाँ से भी 60 बन रहा है, तो इसी जगह पे जा रहा होगा। किसकी वजह से, इस वाले की वजह से, इस वाले की वजह से भी इधर ही जा रहा होगा। कितना जा रहा होगा, ई। तो इलेक्ट्रिक फील्ड एट पी क्या हो जाएगा, टू इंटू ई हो जाएगा, और कितना है टू ई, कितना है K Q by A square, K Q by A square, यही हमारा आंसर हो जाएगा। लिख लो ये। तो इस तरीके से इसमें क्या-क्या चीजें हैं, एक तो है कि पॉइंट चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड लिखने आना चाहिए, और वेक्टर का बेसिक नॉलेज होना चाहिए कि वेक्टर एडिशन हम लोग कैसे करते हैं, वो डायरेक्टली, वो parallelogram law of vector addition बार-बार नहीं लगाना होता है, डायरेक्ट याद होनी चाहिए कि अगर दो वेक्टर इक्वल मैग्नीट्यूड वाले वेक्टर 90 डिग्री पर है तो रूट टू ए हो जाता है, अगर 120 डिग्री पर है तो सेम वही रह जाता है, अगर 60 डिग्री पर है तो क्या हो जाता है, रूट थ्री ए हो जाता है। इन सब का प्री नॉलेज हम हमारे पास होना चाहिए। लिख लो इन बातों को, फिर आगे एक, एक दो और कर लेते हैं हम लोग।
चलो अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या है कि जैसे मान लो एक स्क्वायर है, ठीक है ना, साइड है ए ए हम मान ले रहे हैं, कहाँ कहाँ चार्ज रखे हुए हैं, हम यहाँ चार्ज रखे हुए हैं क्यू, यहाँ चार्ज रखे हुए हैं क्यू, यहाँ चार्ज रखे हुए हैं क्यू, और ये जो पॉइंट पी है यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड बता देना है। इलेक्ट्रिक फील्ड एट पी कितना होगा बताओ, कैसे निकालेंगे सर? तो क्या करेंगे, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड किधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा, कितना हो जाएगा के क्यू बटे ए स्क्वायर। इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो जाएगा सर, तो के क्यू बटे ए स्क्वायर। अब दे, देखो दोनों सेम मैग्नीट्यूड के हैं ना, दोनों सेम मैग्नीट्यूड के हैं, देखो क्या हो जाएगा के क्यू बटे ए स्क्वायर। और तुमको डायरेक्टली याद होना चाहिए कि अगर ये मैग्नीट्यूड ए है और ये मैग्नीट्यूड ए है, दो वेक्टर जिनका मैग्नीट्यूड सेम है और 90 डिग्री पर है, तो बीचों बीच जाता है रिजल्टेंट और क्या हो जाता है रूट टू ए हो जाता है रिजल्टेंट की लंबाई। अरे बात समझ में, तो ये क्या हो जाएगा रूट टू ए हो जाएगा इधर के तरफ, इधर के तरफ रूट टू इंटू के क्यू बटे ए स्क्वायर। ये हो गया हमारा इन दोनों चार्ज की वजह से, इन दोनों चार्ज की वजह से। अब सिर्फ एक बच गया है, इसकी वजह से कहाँ होगा अब सर, इसकी वजह से भी इधर ही होगा, इधर ही जा रहा होगा। और ये क्या है सर, ये लंबाई ए है, ये लंबाई ए है, तो ये लंबाई कितनी हो जाएगी, डायगोनल की लंबाई क्या होती है, रूट टू ए हो जाता है। अब रूट टू ए है तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड बताओ के क्यू बटे क्या हो जाएगा two A square. Electric field क्या हो जाएगा के क्यू बटे टू ए स्क्वायर। तो इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो क्या हो जाएगा के क्यू बटे two A square plus root two K Q बटे ए स्क्वायर। तो कॉमन ले लेंगे के क्यू बटे ए स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा one by two plus root two. लिख लो इन बातों को, आई थिंक तुम लोग भी सॉल्व कर पा रहे होगे। पहले इन दोनों से रिजल्टेंट निकाल लिए, फिर इसको उसमें ऐड कर दिए, बस यही किए हुए हैं।
चलो आगे हम लोग बढ़ते हैं। अभी हम लोग देख रहे थे कि डिस्क्रीट चार्ज पार्टिकल सिस्टम है, तो हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड हर एक पॉइंट चार्ज का अलग-अलग निकाल करके वेक्टर एडिशन हम लोग कर रहे होते हैं, ठीक है सर। अगला जो है वो है कंटिन्यूअस चार्ज पार्टिकल सिस्टम है, उसको कैसे हम लोग डील करेंगे, तो क्या है पहले देख लेते हैं। क्या है कंटिन्यूअस चार्ज पार्टिकल सिस्टम। इसमें हम लोग पहला देख लेते हैं, जैसे क्या है कि एक रॉड है, ठीक है ना, एक रॉड है जिसपे lambda coulomb per metre charge distributed है, ठीक है ना, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, सही है सर। इसकी लंबाई कितनी है, इसकी लंबाई है एल, जो रॉड है उसकी लंबाई है एल, और रॉड के एक्सिस पर ही, रॉड के एक्सिस पर ही आर दूरी पर एक पॉइंट चार्ज है, एक पॉ-, पॉइंट है पी, पॉइंट चार्ज नहीं एक पॉइंट है पी, उस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड हमको बताओ। तो हमको सिर्फ ये पता है कि पॉइंट चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है वो के क्यू बाई आर स्क्वायर होता है, सही है ना। यही हम लोग को बस अभी तक इंफॉर्मेशन हमारे पास प्रायर है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इंटीग्रेशन का हेल्प ले रहे होंगे। हम लोग क्या करेंगे कि एक्स डिस्टेंस पर जा करके, ठीक है ना, यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर जा करके एक छोटा सा एलिमेंट हम लोग ले लेंगे डी एक्स का, सही है सर। एक्स डिस्टेंस पर जा करके डी एक्स का छोटा सा एलिमेंट ले लेंगे और इस पर चार्ज देखेंगे डी क्यू होगा, एकदम छोटा सा एलिमेंट लिए हुए जो कि पॉइंट शेप का एलिमेंट है। तो इस पर डी क्यू चार्ज है, वो डी क्यू कितना हो जाएगा, डी क्यू हो जाएगा lambda into, lambda into D X, lambda into D X जो होगा वो इस पॉइंट चार्ज, पॉइंट जो माने हुए हैं डी एक्स लेंथ का, उस पर चार्ज है डी क्यू, ठीक है ना। अब इसकी वजह से बताओ एक्स दूरी पर कोई पॉइंट है पी, उसकी वजह से छोटा सा इलेक्ट्रिक फील्ड डी ई वो किधर हो जाएगा, वो बाहर के तरफ होगा। ये डी ई जो है वो बाहर के तरफ है, तो वो कितना हो जाएगा, क्या हो जाएगा, के डी क्यू बटे एक्स स्क्वायर, यही होगा ना, के डी क्यू बटे एक्स स्क्वायर। हम लोग क्या करेंगे, इसको इंटीग्रेट कर देंगे। हम लोग क्या करेंगे, इसको इंटीग्रेट कर देंगे।
इंटीग्रेट कहाँ से कहाँ तक करेंगे, कहाँ से कहाँ तक करेंगे, आर से लेकर के आर प्लस एल। तो देख लेते हैं इसके बाद, ठीक है ना, इसके बाद इधर देख लेते हैं तो क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड जो हो जाएगा इंटीग्रेशन आर से लेकर के आर प्लस एल, और कितना लिए हुए हैं के डी क्यू, डी क्यू की जगह पे क्या लिख देंगे, लेमडा डी एक्स। क्या है यहाँ पे के डी क्यू, डी क्यू की जगह पे लेमडा डी एक्स और बटे एक्स स्क्वायर है, देखो यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, तो यहाँ पे क्या कर देंगे एक्स स्क्वायर। अब इसको हम लोग सॉल्व कर देंगे, ठीक है ना। सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, किसको बाहर फेंक दे क्योंकि कांस्टेंट है, के भी बाहर फेंक सकते हैं, लेमडा भी बाहर फेंक सकते हैं। क्या हो जाएगा डी एक्स बटे एक्स स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा आर से आर प्लस एल। अब एक वन बाई एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन बताओ, वन बाई एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा के लेमडा, क्या हो जाएगा एक्स का पावर क्या लिख सकते हैं, माइनस टू लिख सकते हैं ना, ध्यान से सुनना है, एक्स का पावर माइनस टू और minus two plus one, minus two plus one, तो क्या हो जाएगा बताओ, minus two plus one, x का पावर माइनस टू लिख सकते हैं ना, तो minus two plus one divided by minus two plus one, तो क्या हो जाएगा ये बताओ, इधर हम साइड में कर दे रहे हैं, तो क्या हो जाएगा एक्स का power minus one divided by minus one, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं माइनस वन बाई एक्स, ये लिख सकते हैं ना, देख लो इसको। तो वही चीज़ हम लोग यहाँ पे डायरेक्ट लिख देते हैं माइनस वन बाई एक्स, क्या लिख देते हैं माइनस वन बाई एक्स, और कहाँ से कहाँ ले जाना है हमको, आर से आर प्लस एल। अब इसमें हम लोग वैल्यू पुट कर देंगे तो क्या हो जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा के lambda one by R minus one by R plus L, लिख लो इसको के लेमडा वन बाई आर, क्योंकि माइनस है ना, माइनस के साथ पहले ये वाला पुट करेंगे, upper limit minus lower limit, तो ये आ जाएगा, या फिर माइनस को बाहर कर दो और upper limit minus lower limit करके फिर माइनस को अंदर ले लो, ये आ जाएगा। या फिर तीसरा सिचुएशन क्या करो, उलट दो, जब भी माइनस देखो ना तो ये वाला लिमिट पहले पुट कर दो, बाद में ये वाला लिमिट पुट कर देना। लिख लो इन बातों को, पहले ये वाला लिख लो, स्क्रीनशॉट भी लेना चाहते हो तो ले सकते हो, और लिखना भी चाहते हो तो आराम से लिख सकते हो। चलो ये वाला भी लिख लो।
अब देखो इसमें एक इंपॉर्टेंट बात बतानी थी हमको कि यहाँ पे सर डायरेक्टली इंटीग्रेट आप क्यों कर पा रहे हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड एक वेक्टर क्वांटिटी है, आ रही बात समझ में। और वेक्टर क्वांटिटी है, हम क्या बताए थे कि अगर वेक्टर क्वांटिटी हो और डायरेक्शन सेम हो तभी इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर वेक्टर क्वांटिटी है और डायरेक्शन अलग-अलग आ रहा है तो हम डायरेक्टली इंटीग्रेट नहीं कर सकते, स्केलर है तो इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, यहाँ पे अगर कोई भी पॉइंट पकड़ो, कितना भी दूरी पर, कुछ भी दूरी पर अगर कोई भी पॉइंट पकड़ो तो उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर ही की तरफ आ रहा है, यानी डायरेक्शन हमेशा प्लस के राइट साइड में आ रहा है। यानी अगर हम एक्स एक्सिस इधर माने, इधर एक्स एक्सिस माने और इधर वाई एक्सिस माने, तो सारा डायरेक्शन जो आ रहा होगा वो एक्स के डायरेक्शन में ही आ रहा होगा, यानी कि हम लोग इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर अलग-अलग डायरेक्शन में आ रहा होता तो हम लोग डायरेक्टली इंटीग्रेट नहीं कर सकते थे। इन, इस बातों को ध्यान में रखना। ये है एक्स, यहाँ पे लिख देते हैं, एक्स पर जा करके डी एक्स का छोटा सा एलिमेंट हम माने हुए हैं। लिख लो इन बातों को। अगला देखो क्या है, अगला जो हम लोग चार्ज बॉडी ले रहे होंगे वो क्या है, electric field due to finite wire, ठीक है ना। ये क्या है सर, जैसे मान लो कि एक वायर हम मान लिए जिसपे चार्ज है लेमडा कूलम पर मीटर और इससे आर दूरी पर कोई पॉइंट है पी, और ये एंगल जो है, ये एंगल है अल्फा और ये एंगल है बीटा, ठीक है ना। इस पॉइंट पे हमको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। तो देखो हम लोग कैसे डिराइव कर रहे होंगे। हम लोग क्या करेंगे, y पर जा करके एक dy का छोटा सा एलिमेंट ले लेंगे, dy का छोटा सा एलिमेंट, और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि थीटा पर जा करके d थीटा का छोटा सा ये एंगल ले लिए हैं, ठीक है ना। अब क्या है यहाँ पे, ये रिलेशन हमको बताओ, ये रिलेशन tan थीटा बराबर क्या हो जाएगा, tan थीटा बराबर क्या हो जाएगा बताओ, tan थीटा बराबर, tan थीटा, tan थीटा बराबर बताओ, tan थीटा बराबर क्या हो जाएगा, y बटे आर, क्या हो जाएगा, y बटे आर। तो y is equal to क्या हो जाएगा, tan थीटा इंटू आर। अब हम इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं तो क्या हो जाएगा, dy is equal to, dy is equal to क्या हो जाएगा, dy is equal to क्या हो जाएगा, r sec square theta d theta. देखो यही हो जाएगा क्या, r sec square theta d theta.
अब ये चीज़ बताओ, अब इसको यहाँ पे रहने दो इन बातों को। अब ये बताओ कि जो एलिमेंट हम छोटा सा माने हुए हैं, ये पॉइंट चार्ज माने हुए हैं, इसकी वजह से पॉइंट पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होगा? इसकी वजह से पॉइंट पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड उसी लाइन के अलोंग होगा और बाहर के तरफ होगा। ये क्या है? इलेक्ट्रिक फील्ड है। अब इसके हम दो कंपोनेंट ले रहे होंगे, एक तो इधर ले रहे होंगे, एक इधर ले रहे होंगे। क्यों ऐसा कर रहे हैं सर? इसलिए कर रहे हैं ताकि हम लोग इंटीग्रेट कर पाएँ। जो इधर वाला कंपोनेंट है वो सबकी वजह से इधर आ रहा होगा, इसीलिए इंटीग्रेट करने में कोई परेशानी नहीं होगी। अगर इधर के तरफ इंटीग्रेट करेंगे तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इधर आ रहा है, तो नेट किसी में नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इधर आ, भी आ रहा होगा तो उसमें परेशानी हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, हम इसको क्या मान ले रहे हैं, ई परपेंडिकुलर मान ले रहे हैं, और इसको मान ले रहे हैं ई पैरेलल। और ये, ये क्या है, ये थीटा है तो ये भी थीटा है ना, तो ये क्या हो जाएगा, E cos theta, E cos theta, ये क्या हो जाएगा, ई साइन थीटा। और ई कितना हो जाएगा यहाँ पे बताओ, ई ये हो जाएगा के डी क्यू, यहाँ पे डी वाई जो लेंथ माने उस पर चार्ज हम मान लेते हैं डी क्यू, तो के डी क्यू बटे ये कितना है दूरी, ये दूरी बता दो, ये दूरी कितनी हो जाएगी ये बताओ। तो ये दूरी हो जाएगी, अगर हम कॉस थीटा लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा आर, ये दूरी आर सेक थीटा, तो क्या हो जाएगा आर सेक थीटा का होल स्क्वायर। लिख लो पहले, ये यहाँ लिखो फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं। और ये क्या हो जाएगा डी क्यू यहाँ पे लिख लेना, डी क्यू क्या हो जाएगा लेमडा इंटू डी वाई, ये हम लोग वहाँ पुट कर रहे होंगे। चलो आगे हम लोग बढ़ते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड कितना आया, के डी क्यू की जगह पर हम लोग क्या लिख देते हैं, लेमडा डी वाई, क्या लिख देते हैं के लेमडा डी वाई बटे R square sec square theta. और ई परपेंडिकुलर, इसके दो भाग है ना, तो दोनों को अलग अलग हम लिख लेते हैं। क्या लिख लेते हैं, ये हम छोटा सा डी लिख लेते हैं, जो आया ना डी छोटा वाला लिख लेते हैं, किसकी वजह से इसको, इस छोटे वाले एलिमेंट के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड आ रहा है उसको हम डी लिख देते हैं, ठीक है। अब हम लिख देते हैं ई परपेंडिकुलर और ई पैरेलल। ई परपेंडिकुलर ये क्या है, ई परपेंडिकुलर, और यहाँ पे क्या है ई पैरेलल। ई परपेंडिकुलर क्या है, देखो यहाँ पे ई परपेंडिकुलर क्या है, E cos theta, E cos theta, और ई पैरेलल क्या है, ई साइन थीटा, ठीक है ना। तो ई परपेंडिकुलर जो होगा वो क्या हो जाएगा ये बताओ, ई परपेंडिकुलर हो जाएगा ई कॉस थीटा यानी के ये वाला चीज इंटू कॉस थीटा, तो क्या हो जाएगा के लेमडा डी वाई बटे R square sec square theta into cos theta. अरे बात समझ में। और ई पैरेलल क्या हो जाएगा, ई पैरेलल हो जाएगा के लेमडा डी वाई बटे R square sec square theta sine theta. अब डी वाई की जगह पे ये पुट कर दो, डी वाई की जगह पे क्या आया है ये पुट कर दो, R sec square theta D theta. D Y की जगह पे क्या पुट कर दो, आर, देखो यहाँ पे क्या लिखा है, R sec square theta D theta, R sec square theta D theta. ये किसकी जगह पे पुट किए हुए हम लोग, डी वाई की जगह पे। यहाँ पे क्या हो जाएगा cos theta divided by R square sec square theta. और यहाँ पे भी क्या कर रहे होंगे हम लोग, ई परपेंडिकुलर डी वाई की जगह पे क्या कर देंगे, के lambda R sec square theta D theta sine theta बटे R square sec square theta. अब देखो कुछ कट रहा होगा, कुछ टर्म कट के क्या आ जाएगा ये बताओ डायरेक्टली हमको। देखो क्या क्या कट रहा होगा, सीधे काट देते हैं, सेक स्क्वायर ये कट जाएगा, ठीक है ना, और इससे क्या कट जाएगा, ये कट जाएगा। देखो यही आ रहा है क्या, ठीक है ना, कितना आ जाएगा इसके बाद कटने के बाद ये बताओ, के लेमडा ओवर आर, ठीक है ना, और क्या आ जाएगा cos theta D theta, cos theta D theta, और इंटीग्रेट हम लोग करेंगे ना, ये क्या आ जाएगा ई परपेंडिकुलर। कहाँ से कहाँ तक इंटीग्रेट करेंगे ये बताओ, कहाँ से कहाँ तक इंटीग्रेट करेंगे, माइनस अल्फा से बीटा करेंगे, कहाँ से कहाँ तक करेंगे, माइनस अल्फा से बीटा हम लोग कर रहे होंगे, माइनस अल्फा से बीटा हम लोग कर रहे होंगे। अब इसको इंटीग्रेट करना है, और यहाँ पे देखो क्या क्या कट जाएगा, सेक स्क्वायर से सेक स्क्वायर कट गया, और आर से ये आर स्क्वायर वाला कट जाएगा, तो ई, ई पैरेलल क्या आ जाएगा, देखो ई पैरेलल आ जाएगा के lambda over R integration sine theta D theta, क्या आ जाएगा साइन थीटा डी थीटा, कहाँ से कहाँ तक, माइनस अल्फा से बीटा, ये लिख लो। अब हम लोग इंटीग्रेट करेंगे तो हमारा रिजल्ट आ जाएगा, क्या आ जाएगा, अब हम लोग यहाँ लिख देते हैं।
ई परपेंडिकुलर कितना आया है, इंटीग्रेशन माइनस अल्फा से बीटा, और यहाँ पे क्या लिखे हैं, के लेमडा बाई आर, ये क्या आया था, कॉस थीटा डी थीटा, क्या आया था, कॉस थीटा डी थीटा। और इधर क्या आया था, ई पैरेलल क्या आया था, के लेमडा ओवर आर, इंटीग्रेशन क्या है, माइनस अल्फा से बीटा, यहाँ पे देखो क्या है, साइन थीटा डी थीटा, यहाँ क्या है, साइन थीटा डी थीटा। अब बताओ कॉस थीटा का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, कॉस थीटा का इंटीग्रेशन बताओ, के lambda over R, cos theta का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा, यही हो जाएगा ना, बताओ कितना हो जाएगा, साइन थीटा, साइन थीटा। और कहाँ से कहाँ तक जाना है हम लोग, माइनस अल्फा से बीटा। अब क्या करेंगे हम लोग, ई परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, के लेमडा ओवर आर क्या हो जाएगा, sine alpha plus sine beta, यही हो जाएगा, लिख लो sine alpha plus sine beta, क्योंकि साइन अगर हम यहाँ पुट कर रहे होंगे माइनस अल्फा, तो साइन माइनस अल्फा कितना हो जाता है, माइनस साइन अल्फा, और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पे क्या आ जाएगा, ई पैरेलल अगर हम लोग निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, के लेमडा ओवर आर, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, साइन थीटा का माइनस कॉस थीटा और माइनस अल्फा से बीटा, तो क्या आ जाएगा, के लेमडा ओवर आर। अब बताओ इसमें कैसे करेंगे, cos minus alpha cos alpha हो जाता है ना, अरे बात समझ में, तो क्या आ जाएगा, कॉस बीटा, क्या आ जाएगा, cos beta minus cos alpha, cos beta minus cos alpha, लिख लो इन बातों को। यहाँ पे लिख लेना cos alpha minus cos beta हो जाएगा, क्या हो जाएगा, cos, cos alpha minus cos beta, लिख लो। ये क्यों हो जाएगा, क्योंकि हम अगर उलट के लिख दे तो क्या हो जाएगा, पहले अल्फा आ जाएगा ना, और cos minus alpha cos alpha होता है, माइनस कॉस बीटा कर देंगे, बस हो गया। सारा लिख लो, अब हट जाते हैं, एक एक चीज लिख लो सबसे, फिर हम बता देते हैं, ठीक है ना, पहले लिख लो फिर से एक बार और बता देते हैं क्या क्या हम लोग किए हुए। चलो ये लिख लिए हो गए, अब ये लिख लो। अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो स्क्रीनशॉट लेकर के भी लिख सकते हो बाद में। चलो ये भी लिख लो।
अब देखो इस पर कुछ सवाल हम लोग कर लेते हैं। जैसे मान लो कि लेमडा इस पे दिया गया है, ठीक है ना, और डी डिस्टेंस पर, डी डिस्टेंस पर एक पॉइंट है P, और ये है 60 डिग्री का एंगल और ये है 30 डिग्री का एंगल, ठीक है ना। तो हमको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है इस पॉइंट P पर। तो सबसे पहले हम डिसाइड करेंगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड कौन सा, एक बाहर वाला, ये हम लिख देते हैं ई परपेंडिकुलर, ठीक है ना। अब बताओ ई पैरेलल वाला किधर लिखे, नीचे लिखे कि ऊपर लिखे? सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि नीचे लिखे कि ऊपर लिखे। तो सर ये वाला पोर्शन ज़्यादा है, ये वाला पोर्शन कम है, तो ये वाला ज़्यादा है तो इसकी वजह से इधर इलेक्ट्रिक फील्ड आ रहा होगा और इसकी वजह से इधर इलेक्ट्रिक फील्ड आ रहा होगा, और डोमिनेटिंग है ये, ये वाला डोमिनेटिंग है तो इसके अगेंस्ट इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, तो हम क्या लिख देंगे, ई पैरेलल इधर आ रहा होगा। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, के लेमडा ओवर डी साइन 60 डिग्री प्लस साइन 30 डिग्री, ठीक है, अरे बात समझ में। और यहाँ पे हम लोग क्या लिख देंगे, के लेमडा ओवर डी। अब ज्यादा दिमाग हम लोग नहीं लगाएंगे, कॉस का फैक्टर लिखना है। कॉस में क्या होता है, कॉस जो थीटा कम होता है उसका कॉस ज्यादा होता है। तो हम क्या कर रहे होंगे, जब हम लोग कॉमन सेंस से साइन का पता लगा चुके हैं तब हम इसको पॉजिटिव लाना है हमको, तो हम क्या करेंगे, कॉस 30 माइनस कॉस 60 डायरेक्ट लिख देंगे। ये कुछ भी हो हम क्या करेंगे, बड़ा वाला कॉस को पहले और छोटा वाला कॉस को बाद में लिख देंगे ताकि हमको पॉजिटिव मिले, ठीक है ना। ये हम लोग क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग कॉमन सेंस से ये पता लगा पाए हैं कि ये इधर ही इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन होगा ई पैरेलल का। तो अब इसको सॉल्व कर लो, हमारा आंसर आ जाएगा। अरे बात समझ में, लिख लो इसको। जो यहाँ पे चीजें हम लिखवाए हैं ना, ये वाला पार्ट, तो इसमें अगर तुम एंगल के चक्कर में पड़े तो थोड़ा सा चांसेस गड़बड़ होने का बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो हम लोग थोड़ा सा कॉमन सेंस लगा रहे होंगे न्यूमेरिकल जब सॉल्व करेंगे तो। उसमें क्या है, एक बार और समझा देते हैं। उसमें क्या है कि ऊपर वाला जो पोर्शन है उसकी वजह से, जैसे इस पर चार्ज प्लस प्लस होगा ना, तो बताओ ये लेंथ ज़्यादा है, ये लेंथ कम है ना, तो इस लेंथ की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड नीचे है, इस लेंथ की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर है। तो कौन डोमिनेटिंग है, ये डोमिनेटिंग है ना, तो इलेक्ट्रिक फील्ड नीचे ही आएगा ना बस। और हमको इस तरीके से कॉस लिखना है, कॉस घटा के लिखना है, तो कॉस घटा के लिखना है तो इसका मतलब क्या है कि बड़े वाले कॉस में छोटे वाले कॉस, और बड़ा वाला कॉस हमेशा छोटका एंगल वाला हो जाता है, बस ये कर लेना है। अरे बात समझ में। और इसमें तो कुछ करना ही नहीं है कि अगर ये प्लस चार्ज है तो बाहर के तरफ ही इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, और साइन में तो जोड़ ही के लिखना है। लिख लो इन बातों को। और यहाँ पे हम वही चीज़ किए हुए हैं।
देख लो यहाँ पे फिर से बता देते हैं डेरिवेशन वाले में क्या किए हैं कि एक छोटा सा एलिमेंट हम मान रहे हैं डी वाई का, वाई पर जा करके और थीटा पर जा करके डी थीटा माने, और थोड़ा सा मैथमेटिक्स कर दिए यहाँ पे। इस ट्रायंगल में देखो टेन थीटा क्या हो जाता है, वाई बटे आर है, तो वही लिख दिए टेन थीटा बराबर वाई बटे आर, और वाई बराबर टेन थीटा, और डिफ्रेंशिएट कर दिए डी वाई, ताकि हमको डी वाई पता चल जाए, क्योंकि वहाँ पर डी वाई लिखना पड़ेगा तभी कट पिटेगा ना। उसके बाद से क्या होगा कि अब ये छोटा सा एलिमेंट जो माने हुए हैं ये वाला, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड किधर आएगा इस पॉइंट पर, तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, लाइन ज्वाइनिंग के अलोंग ही होता है ना, या तो अंदर की तरफ या बाहर की तरफ। यहाँ पॉजिटिव चार्ज है तो बाहर की तरफ होगा, उसका दो कंपोनेंट कर दे, एक ई परपेंडिकुलर ई पैरेलल। ई परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, ई कॉस थीटा, थीटा के बगल वाला कॉस थीटा, थीटा से दूर साइन थीटा, ठीक है ना। अब इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड हम लिख दिए हैं, क्या हो जाता है K Q by K D Q by R square. R कितना है भाई, ये वाला लेंथ कितना है, ये लेंथ है आर सेक थीटा है, ठीक है ना। तो ये लिख करके स्क्वायर कर दिए। अब देखो ई कॉस थीटा हम कर दिए, ई कॉस थीटा ये चीज है, E perpendicular, E sine theta क्या है, ई पैरेलल। अब इसमें वैल्यू पुट किए हैं और इंटीग्रेट कर दिए, कहाँ से कहाँ तक इंटीग्रेट किए हैं, देखो नीचे से ऊपर जा रहे हैं ना, ये थीटा हम ऐसे ले रहे हैं, नीचे से ऊपर जा रहे हैं, तो इस लाइन को रेफरेंस माने तो इसके नीचे माइनस होता है, इसीलिए माइनस अल्फा लिए हुए हैं, और उसके ऊपर बीटा होता है इसलिए प्लस बीटा लिए हुए हैं। यहाँ पे देखो यहाँ पे माइनस अल्फा लिए हुए हैं ना, एक लिमिट एक लिमिट बीटा लिए हुए हैं, और दोनों को सॉल्व कर दो बस। यहाँ पे क्या किए हम लोग, सॉल्व कर दिए, तो ये हमारा आंसर आ गया है। लेकिन न्यूमेरिकल सॉल्व करते समय थोड़ा सा हम कॉमन सेंस लगा रहे होंगे। हम क्या कर रहे होंगे कि जो लेंथ डोमिनेटिंग होगा उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड जो हम लोग लिख रहे होंगे ई पर पैरेलल वाला, ई पैरेलल वाला वो उधर ही होगा। आ रही बात समझ में। और यहाँ पे हम लोग बड़े वाले कॉस में से छोटे वाले कॉस को, क्योंकि पहले से हम डिफाइन कर दिए ना कि इधर ही होगा इलेक्ट्रिक फील्ड, तो ये हम लोग सिंपली बड़े वाले कॉस में से छोटे वाले कॉस को मैथमेटिकली सॉल्व करके लिख देंगे बस। आ रही बात समझ में, लिख लो इनको। एक और एग्जाम्पल इसी पर देख लेते हैं, फाइनाइट वजह से जो भी है। जैसे मान लो कि ये है, ये हम मान लेते हैं कि माइनस लेमडा है, यानी कि इस पे चार्जेस क्या है, माइनस है, ठीक है ना, और ऐसा दिया गया है। ये मान लेते हैं साठ डिग्री है और ये मान लेते हैं तीस डिग्री है। अब तुमको बताना है कि इस पी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होगा। तो ऑब्वियस है कि ये माइनस है तो इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर आ रहा होगा, ठीक है ना। तो किधर हो जाएगा, एक तो इलेक्ट्रिक फील्ड ये हो जाएगा, ये क्या है भाई, ई परपेंडिकुलर है, ये कितना हो जाएगा, ई, ई परपेंडिकुलर हो जाएगा ना, ये ई परपेंडिकुलर, और ई परपेंडिकुलर कितना हो जाएगा, के लेमडा ओवर, ये आर मान लेते हैं, के लेमडा ओवर आर क्या हो जाएगा, साइन साठ प्लस साइन तीस। इसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि जोड़ना है, ठीक है ना। अब क्या होगा सर कि हम देखेंगे कि ई पैरेलल ऊपर आएगा कि नीचे आएगा। तो ये क्या कर रहा है, ये अट्रैक्ट कर रहा है ना, ये खींच रहा है ना, तो कौन डोमिनेटिंग होगा, ये डोमिनेटिंग होगा कि ये डोमिनेटिंग होगा? तो सर लेंथ जो 60 वाला है वो डोमिनेटिंग है, वो अपने तरफ ज़्यादा खींच रहा होगा, तो ऑब्वियस है कि ये हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, ई पैरेलल हो जाएगा। ये क्या है, इधर के तरफ खींचने वाला, अगर ये ज़्यादा अमाउंट में खींचता है तो इधर के तरफ हो जाता है, ऊपर के तरफ हो जाता है। ये क्या हो रहा है, ये डोमिनेटिंग लेंथ है, यहाँ चार्जेस ज़्यादा है तो ये चार्जेस ज़्यादा है तो इधर के तरफ खींच रहा है, तो उसका एक कंपोनेंट इधर आ गया। और ये हम कैसे लिख देंगे, ये सिंपली क्या कर देंगे, के लेमडा ओवर are cos. अब किसमें से किसमें घटाएंगे ये बताओ, तो कॉस हमेशा छोटा वाला एंगल का ज़्यादा होता है, तो कॉस 30 माइनस कॉस 60 लिख देंगे बस। कॉमन सेंस से हम निकाल पा रहे हैं, इस वजह से हम क्या कर रहे हैं, ये वाला एंगल इस तरीके से सेट करके लिख रहे हैं कि पॉजिटिव ही आए। बस लिख लो इन बातों को। I think यहाँ तक चीज़ें समझ में आ रही होंगी, और अगर कोई परेशानी भी हो रही होगी तो फिर से बैक जा करके तुम लोग देख सकते हो, ठीक है ना। और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, और यहीं से हम लोग स्टार्ट कर रहे होंगे। इस, इसके बाद हम लोग एक दो और एग्जाम्पल लेंगे, और इसी में क्या, ये तो फाइनाइट वायर की वजह से हो गया। अगर हम लोग सेमी इनफाइनाइट वायर है या फिर इनफाइनाइट वायर है, उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे होता है, क्या होता है, वो हम लोग अगले क्लास में डिस्कस कर रहे होंगे। तब तक ले पढ़ते रहो। Thank you.